Hello and welcome to the ASP channel. आज हम डिस्कस करने वाले हैं फंगल के बारे में, क्योंकि हमने हिस्ट्री डिस्कस की, वर्बली जो डिजीज़ हैं उनके बारे में वर्बली इंफॉर्मेशन और कैसे आइडेंटिफाई करते हैं, उनके सिम्टम कैसे होते हैं, ये सब चीज़ें हमने डिस्कस की। आज हम करने वाले हैं पैथोजन। पैथोजन में हर पैथोजन को step by step fungal, then bacteria, then virus, then viroid and other जो भी पैथोजन हैं उनके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए चलते हैं फंगल। और फंगल को बखूबी जानते भी हम, हमने देखा भी है, ऐसा नहीं है कि फंगल को नहीं देखा। देखा बैक्टीरिया को देखा है? नहीं देखा। बैक्टीरिया को हमने नहीं देखा। हाँ, विद इन माइक्रोस्कोप के थ्रू हमने देखा है, लेकिन खुली आंखों से हमने कभी भी नहीं देखा है। आज उसी चीज़ को हम डिस्कस करेंगे जिसको खुली आंखों से हमने देखा है। अब बात करते हैं फंगल की। देखिए, फंगल की साइज 10 टू 15 mm से लेकर जीरो पॉइंट, उसमें पॉइंट जीरो पॉइंट टेन, जीरो पॉइंट फिफ्टीन से एम एम से लेकर बाकी साइज़ तो आपने देखा ही होगा, मशरूम की साइज़ कितनी होती है, सेंटीमीटर में इसकी साइज़ देखी जा सकती है मशरूम। और इसके अलावा डिफरेंट काइंड ऑफ मशरूम भी होती है, वही फंगस होती है। बाकी जो पोर्स होते हैं फंगल के, जो कोज होते हैं डिजीज़ के, ठीक है, फंगल एक डिफरेंट है। तो यहाँ पे बेनिफिशियल फंगल भी होते हैं और नॉन बेनिफिशियल जो हार्मफुल फंगल होते हैं, दोनों कैटेगरी के फंगल होते हैं और वो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं। लेकिन जो बेनिफिशियल है वो प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करते, उनको हम खाते हैं, ठीक है, तो उसको कोई भी इश्यू नहीं है। बाकी खाना सड़ा देती हैं, रोटियों को सड़ा देते हैं, फंगल लग जाती है, वॉटेवर खाने वगैरह में अगर उसको ज़्यादा टाइम तक रखा जाता है इन दैट कंडीशन, ठीक है। चलिए बात करते हैं फंगस क्या चीज़ है। सबसे पहले तो उसके बारे में डिसाइड डिस्कस करते हैं। देखिए, फंगल के के बारे में डिस्कस करने से पहले अपन एक चीज़ डिस्कस कर लेते हैं कि कुछ जो एलिमेंट या ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें सिंगल सेल होती है, कुछ ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें डबल सेल होती है। तो फंगल का फेवर एक क्लियर कर देते हैं कि एक ईस्ट होता है। ईस्ट क्या करता है? ईस्ट भैया आपने सबने जलेबी खाई होगी, जलेबी खाई है तो जलेबी बनती है और जो उसका घोल बनता है वो ईस्ट की वजह से बनाया जाता है, वो भी फंगल ही होता है। पहले आ, मैदा वगैरह से, आई होप मैदा से ही बनता होगा <laughs> मैं, हाँ शायद मैदा से ही। तो मैदा को सबसे पहले एक उसमें बर्तन में रखा जाता है, फिर बर्तन में रखने के बाद में उसमें ईस्ट होते हैं, या तो पहले से, क्योंकि ऐसा आ, किया जाता है, नॉट माना नहीं जाता, क्योंकि जिस बर्तन में जलेबी का जो बर्तन होता है उसमें घोल बनाया जाता है उसको कभी धुलता नहीं है। क्यों? क्योंकि उसमें ऑलरेडी पहले से ईस्ट है, जब रात भर उसको छोड़ दिया जाएगा तो वो सड़ने लगेगा दूसरे दिन तक, और इतने मल्टीपल ईस्ट हो जाएंगे, मल्टीपल उसमें फंगस हो जाएगी, तो वो फिर क्या होगा, वो सड़ने की वजह से फिर उससे जलेबी बनती है, क्योंकि वो जब सड़ने के बाद वो फूलने लगता है, बदबू आने लगती है गंदी सी, तो उससे पहले आप अगर देखो ना तो खा नहीं पाओगे। तो ईस्ट एक ऐसा है जो सिंगल सेलुलर है, सिंगल उसमें सेल होती है, रेस्ट में सभी में क्या मिलती है, फंगल में मल्टी सेलुलर होते हैं। तो एक चीज़ पहले क्लियर हो चुकी है। चलिए बात करते हैं हम, क्योंकि अपन भी मल्टी सेलुलर हैं, अपने अंदर सिंगल सेल नहीं है, ठीक है। तो बात करते हैं step by step. Fungal are eukaryotic organism, ठीक है। फंगल किस कैटेगरी का है? Eukaryotic organism that included micro organism such as yeast, mould and mushroom. Mushroom हमने देखा है, मोल्ड भी ऐसा ही होता है, ईस्ट भी सेम कैटेगरी का आता है, बट ईस्ट सिंगल सेलुलर होता है, इतना सा डिफरेंट है। ईस्ट, मोल्ड ये सारे क्या होते हैं, यूकैरियोटिक कैटेगरी के अंदर आते हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट की। Fungi are multicellular organism with organized nucleus with nuclear membranes, क्योंकि न्यूक्लियस और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, न्यूक्लियस किसके साथ में इंक्लूड होता है या कवर्ड होता है with nuclear membrane. Next, fungi presence of cell wall, cell wall cover होता है, ठीक है, सेल वेल कवर करके रखा होता है, but always lacking of chlorophyll. Chlorophyll किसमें होता है? जिसका कलर येलो कलर का होता है उसमें क्लोरोफिल होता है। तो फंगस का कलर तो ब्लैक होता है या फिर व्हाइट होता है, येलो कलर का फंगल तो हमने देखा नहीं, दैट इज वाई इसमें क्लोरोफिल नहीं होता है। क्या नहीं होता है? क्लोरोफिल उसमें नहीं होता है। चलिए बात करते हैं, ये क्या होता है? सेल वेल होता है, लैकिंग ऑफ क्लोरोफिल। ओके, चलिए बात करते हैं the entire body of fungi known as, entire जो बॉडी होती है फंजाई की उसको क्या बोलता है? माइसीलियम बोलते हैं। और अपन उसको भी विद पिक्चर डिस्कस करेंगे, what is the mycelium and इसको क्यों माइसीलियम कहा जाता है। Second, branches are called hyphae. Branches को क्या कहा जाता है? हाइप्स कहा जाता है। क्या अब एक चीज क्वेश्चन बना हुआ है, क्या क्वेश्चन बना हुआ है कि जो फंजाई का कंप्लीट पार्ट होता है उसको क्या कहा जाता है? Mycelium and second part hyphae. So what is the differences between mycelium and hyphae? Mycelium और हाइट के बीच में क्या डिफरेंस है, ये क्वेश्चन बना हुआ है, ठीक है। Third one, reproduction of fungi through sexual and asexual methods. तो सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों मेथड के थ्रू उसमें क्या होता है? रिप्रोडक्शन होता है। चलिए बात करते हैं, the thallus is unicellular और मल्टी सेलुलर ब्रांचिंग बॉडी होती है। इसमें यूनिसेलुलर और मल्टी सेलुलर ब्रांचिंग बॉडी होती है, मतलब जो उसमें ब्रांच ही ब्रांच, बहुत सारी ब्रांच देखने को मिलती है। तो क्या क्या चीज़ें हमें यहाँ से देखने को मिली, मल्टी सेलुलर, यूकेरियोटिक और विद सेल वेल और विदाउट लैकिंग ऑफ क्लोरोफिल, ठीक है, lacking of chlorophyll, reproduction through asexual reproduction और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन बोथ। ओके, तो चलिए बात करते हैं। There are two type of words which is use to define it. Whole part of fungi is called mycelium and then some part which is the branch of fungi is called hypes. Branch of fungi is called hypes. Got it? Come to the next part. Uh, <clears throat> now the structure of fungi, we, which kind of, what kind of structure we can see. तो यहाँ पे स्ट्रक्चर की बात करें तो इसका कोई पर्टिकुलर स्ट्रक्चर नहीं होता, पर्टिकुलर कोई इसका शेप नहीं होता, ठीक है, डिफरेंट शेप के डिफरेंट स्ट्रक्चर के देखने को आ, मिलते हैं। यहीं पे हम बात करेंगे almost all almost all fungi have Almost all fungi have filamentous structure. What kind of structure? Filamentous structure, except yeast cells. Yeast cell filamentous structure नहीं होती, अदरवाइज सबका जो स्ट्रक्चर होता है which kind of filament structure, या filament kind of structure. Filament क्या होता है उसको बारे में भी अपन डिस्कस करते हैं। They can be either single cell और multicellular organism. Got it? Fungi कौन, किसकी बात कर रहा है ये? ये सिंगल सेलुलर में यीस्ट है, मल्टी सेलुलर ये चीज पहले इसने यहाँ पे लाइन है कि ये हो सकते हैं सिंगल सेल, सिंगल सेल और मल्टी सेलुलर हो सकते हैं, लेकिन सिंगल सेल में सिर्फ यीस्ट आता है, मल्टी सेलुलर में कौन आता है? मल्टी सेलुलर में रेस्ट फंजाई आते हैं, ठीक है। Fungi consist of long thread, ये कैसे होते हैं? लॉन्ग थ्रीड धागे के समान दिखाई देते हैं। Structure known as hyphae structure. Hyphae सभी बोला हमने, हाइप किसको कहते हैं, माइसेलियम किसको बोला जाता है, तो धागे की तरह जो दिखाई देते हैं उसको हाइप्स बोला जाता है, ठीक है। These hyphae together from mesh like structure called mycelium. और बहुत से जो धागे जो मिलकर एक साथ में गुथे हुए जो बनाते हैं, जैसे डाउनी मिल्ड्यू की हमने बात की, वो कॉटन टाइप का स्ट्रक्चर होता है, उसको क्या कहा जाता है? माइसीलियम कहा जाता है। जो सब धागों को एक साथ मिलाकर गुथा हुआ जो पार्ट होता है उसको क्या कहा जाएगा? माइसीलियम कहा जाता है। Now fungi possess a cell wall. Fungi को क्या होता है? सेल वॉल होती है उसमें, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पार्ट है क्योंकि किसी किसी में सेल वॉल होती है, किसी में नहीं होती, इसलिए क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Which made up of chitin and पॉलीसेकेराइड से बने होते हैं। तो टीनिन क्या होता है, पॉलीसेकेराइड क्या होता है, ये आप जानते हो, नहीं जानते तो मैं भी नहीं जानता, ठीक है, तो कोई बात नहीं, दोनों ही बराबर हो गए, ठीक है। देखिए पॉलीसेकेराइड सेकेराइड जैसे हम बात करते हैं, फॉर्मेशन की बात करें, कार्बोहाइड्रेट की फॉर्मेशन की बात करें, तो ये एक स्ट्रक्चर होता है पॉलीसेकेराइड का। पॉली यानी बहुत से जो सेकेराइड्स होते हैं, तो पॉलीसेकेराइड और टिनिन ये क्या होता है, केमिकल कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है। तो अब बात करें the cell wall comprise proto protoplast. अरे यार एक तो वर्ड थोड़ा सा मैंने ज़्यादा साइज इनकी कम रख ली तो कहीं पे miss. The cell wall comprises protoplast which is differentiate into other cell parts such as cell membranes, ठीक है, cytoplasm, cell organelles and nucleus, ठीक है। तो सेल से जो कंप्राइज प्रोटोप्लास्ट होता है, ठीक है, वो प्रोटोप्लास्ट उनको डिफ्रेंशिएट करता है किस किस की कैटेगरी में, cell particle, cell membranes, cytoplasm, cell organism. तो ये तो सेल में अपन ने साइंस में बार बार ये तो पढ़ते ही हैं, इसकी कोई पर्टिकुलर हमें रिक्वायरमेंट्स नहीं होती क्योंकि सेल के बारे में हम बखूबी जानते हैं। तो प्रोटोप्लास्ट क्या होता है, मेम्ब्रेन्स क्या होता है, साइटोप्लाज्म क्या होता है, ठीक है। एक मिनट वेट कीजिएगा, कुछ टेक्निकल इश्यू आ रहा है। हाँ ठीक है, तो मेम्ब्रेन्स होता है, साइटोप्लाज्म होता है, सेल ऑर्गेनिज्म, सभी जो ऑर्गेन्स होते हैं एक सिंगल सेल में, जैसे ह्यूमन सेल होती है उसमें सभी ऑर्गेन्स होते हैं, वो सारे इसके अंदर होते हैं, इंक्लूडिंग सेल वेल। तो सेल वेल इंसान के में नहीं होती, प्लांट जो सेल्स होती हैं उनमें होती है, ह्यूमन सेल्स में नहीं होती। इतना ही मुझे पता है, ज़्यादा मुझे पता भी नहीं है। The nucleus is dense, nucleus कैसा होता है, डेंस होता है, क्लियर होता है, विद क्रोमेटिन थ्रीट होता है, chromatin thread, and the nucleus is surrounded by nuclear membranes. Nucleus जो होता है वो किसके द्वारा सराउंडेड होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन्स के द्वारा सराउंडेड होता है, ठीक है।
अब हम बात करते हैं, देखिए कॉमन स्ट्रक्चर है, कॉमन सेल है, क्या क्या इसमें याद रखना है। Single, it may be single cell और मल्टी सेल। सिंगल सेल में पूछा जाए तो एग्जांपल क्या है, ईस्ट है, ठीक है। दूसरी में इसमें स्ट्रक्चर uh, कैसा होता है, थ्रेड लाइक सिंगल अगर धागे के समान है तो उसको हाइप बोला जाता है। बहुत से धागे एक साथ मिलकर uh, बने हुए हैं तो उसको माइसेलियम, उसको माइसेलियम कहा जाता है, which is called mycelium and it is possess cell wall and this this is made up of lignin and lignin and polysaccharides. Cell wall comprise protoplasm. This is different and uh, they so uh, differentiate into other cell particles. ठीक है, इसमें क्लियर क्रोमोजोम हो, नॉट सॉरी क्रोमोजोम, इसमें क्या होता है, क्रोमेटिड थ्रीड्स होती है, न्यूक्लियस होता है, न्यूक्लियस न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के द्वारा कवर्ड होता है। दैट्स इट, और कुछ भी नहीं है यार। चलिए बात करते हैं आगे हम। ये आपको पिक्चर दिख रही होगी, आ, कुछ ज़्यादा नहीं दिख गई, कुछ पार्ट बचा हुआ है क्या? अच्छा, करैक्टरिस्टिक्स बचे हुए हैं। चलिए ठीक ठीक है, बात करते हैं। अरे रे रे रे, ये तो प्लांट सा दिख रहा है हमें, तो क्या दिख रहा है भाई साहब? देखिए अब बात करते हैं, ये एक स्ट्रक्चर है, फंगस का स्ट्रक्चर है ये, ठीक है। तो किस पार्ट को क्या कहा जाता है, ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। किस वाले पार्ट को क्या कहा जाता है, कौन सा वाला पार्ट कहाँ कनेक्टेड होता है, ठीक है। तो चलिए बात कर लेते हैं इसमें। देखिए यहाँ पे आपको क्लियर मेंशन दिखाई दे रहा, क्लियर मेंशन किया हुआ और दिखाई दे रहा है। पोर किसको बोलते हैं, बार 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 हमने पिछले लेक्चर्स में भी यही डिस्कस किया था, पोर किसको बोलते हैं। जो डस्ट होती है, जो दाने होते हैं, दानों को पोर बोलते हैं। आप देखिए पोर दिखाई दे रहा है आपको, ये दाने हैं। इसका ये फ्लावर था, पहले फ्रूट था, आपने कभी देखा होगा पहले, आ, अभी भी है, बारिश के बाद में अगर कहीं हम आ, खेतों में जाते हैं, वहाँ पे एक मशरूम मिलती है जो ऊपर गांठ होती है। अब मैं यहाँ पे नहीं बताना चाहूँगा क्योंकि हम कुछ और टर्म से उसको बोलते थे, ठीक है। अब क्या टर्म था यार पता नहीं, आ, नहीं वो, चलिए बात करते हैं। तो जब उसको हम क्या करते थे, फोड़ते थे या ब्लास्ट करते थे, उसको किसी से मारते थे, उसमें से डस्ट निकलती थी और डस्ट के ऐसे, डस्ट कैसी ब्लैक कलर का उसमें से पाउडर निकलता था, ठीक है। तो वो ऐसे इसी टाइप का ये उसी का पार्ट है, वही फंगस है, तो इसलिए यहाँ पे क्योंकि इजी समझ में आता है इसलिए वही पार्ट यहाँ पे रखा हुआ है, ठीक है। तो ये क्या है, डस्ट, इसमें से दाने हैं और ये दाने अगर किसी के ऊपर जाकर गिरेंगे तो ये भी अपने आप में ग्रोथ करने लग जाएंगे, बढ़ने लग जाते हैं, ठीक है। तो ये बहुत से फंगस इसमें इसको कह सकते हैं, इसके पोर एक पार्ट जो हो गया पोर इसको कह सकते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं, देखिए पोर और ये जो डंडी होती है इसमें जो जिससे लगा होता है इसको बोला जाता है स्टॉ स्टोलन। स्टोलन क्या बोला जाता है? स्टोलन बोला जाता है। अब बात करते हैं इसके अपर वाले पार्ट को बोला जाता है स्पोरेंजियम। इसको जो टॉप वाले पार्ट को बोला जाता है विच इज कॉल्ड स्पोरेंजियम. क्या कहा जाता है? स्पोरेंजियम कहा जाता है। एंड बात करें स्पोरेंजियम के जो इसके इंटरनल पार्ट को, इंटरनल पार्ट को जो अगर हम बात करते हैं, ये तो इसमें से पोर हैं, बहुत से पोर हैं, पोर जो दाने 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 हैं, इसको बोला जाता है कॉल कॉलमेला, और इसको बोल सकते हैं फीड स्पोर भी कह सकते हैं, क्योंकि जो स्पोर होते हैं ये इसके चारों ओर जो स्पोर हैं वो इसी को इसी में से अपना फीडिंग करते हैं, खाना इसी में से लेते हैं, जो निकलता है जड़ से जो निकल कर आता है इसी में से, इसलिए इसको सेकंड क्या कहा जाता है, फीड स्पोर भी कहा जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं इसके जो जिससे कनेक्टेड होता है, किस वाले पार्ट से कनेक्टेड होता है, स्टोलन से कनेक्टेड होता है, या दूसरा इसको और क्या बोला जाता है, स्पोरेंजिया, स्पोरेंजियोफोर बोला जाता है। इसको और क्या बोला जाता है, स्पोरेंजियोफोर बोला जाता है। इससे स्पोरेंजियोफोर से और क्या कनेक्टेड है, स्पोरेंजियोफोर से स्पोरेंजियम कनेक्टेड है, स्पोरेंजियोफोर और स्पोरेंजियम। तो स्पोरेंजियम स्पोरेंजियोफोर से जो कनेक्टेड है उसको कहा जाता है एपोफाइसिस। इसको क्या कहा जाता है, अपोफाइसिस कहा जाता है। तो क्या चीज हो गई, स्पोरेंजियम। अब क्वेश्चन क्या बना हुआ है, नेट एग्जाम में क्वेश्चन बना हुआ था कि स्पोरेंजियम जो पोर्स होते हैं वो स्पोरेंजियम में होते हैं या स्पोरेंजियोफोर में होते हैं, क्वेश्चन ये बना था। अगर जिसको क्लियरिटी है, क्लियर है, वो क्या कहेगा, पोर्स जो बनते हैं और जो फ्रूट वाला पार्ट होता है इसको स्पोरेंजियम कहा जाता है, क्योंकि स्पोर बनते हैं स्पोरेंजियम में, स्पोर होते हैं स्पोरेंजियम में। एक होता है स्पोरेंजियोस्पोर, स्पोरेंजियोस्पोर, स्पोरेंजियोस्पोर एक डंडी होती है, इस पे ये लगा हुआ रहता है, पार्ट होता है। ठीक है, अब बात करते हैं अपोफाइटी, अपोफाइसिस। अपोफाइसिस से मतलब जो कनेक्ट होता है वो कोलमेला, कोलमेला जो होता है फीड स्पोर होता है, स्पोर को खाना कौन देता है, कोलमेला जो होता है वहां से फीडिंग मिलती है। चलिए बात करते हैं हम, स्पोर आ गया, स्टोलन आ गया। अब बात करते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और भी चीज़ें हमने बार बार डिस्कस की है, दो चीज़ें डिस्कस की है, एक होती है हाइप और एक होती है दूसरी क्या होती है माइसीलियम। देखिए हाइप हमने ये चीज़ डिस्कस किया कि जो थ्रीड लाइक स्ट्रक्चर होती है, धागे के समान होती है, उसको हम क्या कहते हैं, हाइप बोलते हैं। धागे के समान सिंगल जो होती है, मान लीजिए ये एक पेन है, इस पेन को क्या बोलेंगे, एक ही पर्टिकुलर एक स्ट्रक्चर है उसको बोलेंगे हाइप। और अगर ऐसे पांच सात मिलकर एक साथ में कनेक्टेड हो जाए, इसमें से एक और निकल रहा है, इधर निकल रहा है, इधर निकल रहा है, मान लीजिए ये पहले क्या था, ये हाइप था, अगर ये इतने स्ट्रक्चर इसमें से निकले, कंप्लीट पार्ट को मिलाकर हम कंप्लीट को मिलाकर क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे माइसीलियम बोलेंगे। ठीक है, तो कंप्लीट फंगस को क्या बोला जाता है, माइसीलियम। आप यहाँ पे देख रहे हैं एक पार्ट सिंगल एक जो पार्ट है उसको क्या बोला जाता है, हाइप बोला जाता है।
ठीक है। और इसको कंप्लीट को क्या बोला जा रहा है, कंप्लीट को बोला जा रहा है माइसीलियम बोला जाता है। तो ये वाला जो पार्ट होता है ना, ये भी माइसीलियम के अंडर ही इंक्लूड किया जाता है। कंप्लीट पार्ट को माइसीलियम कहा जाता है। थ्रेड लाइट स्ट्रक्चर, धागे के समान जो स्ट्रक्चर होता है, गुथा हुआ रहता है, उसको माइसीलियम कहा जाता है, ठीक है। ये अलग अलग इनके टर्म है, बाकी इसको कंप्लीट को माइसीलियम में कंप्लीट स्ट्रक्चर आता है। अब बात करते हैं, दो टर्म यहाँ पे और बचते हैं। अगर सिंगल जिसको पॉइंट होता है ना, लास्ट का जो जो इसको बोलते हैं टिप पॉइंट बोला जाता है, उसको सेंट जो टिप पॉइंट बोला जाता है उसको क्या कहा जाता है, राइजोडी राइजोइड्स बोला जाता है। उसको क्या बोला जाता है, राइजोइड्स बोला जाता है। जो इसका टिप वाला पार्ट होता है, जो ये ग्रोथ करता रहता है, करता रहता है ना, जैसे आपने गाजर और मूली देखी है, उसका लास्ट वाला पार्ट जो ग्रोथ करता है, जो सोइल में डिप करता है, सोइल में मूवमेंट करता रहता है, उसका मोशन होता रहता है, उस पार्ट को आ, ऐसा ही इस, इसी का जो पार्ट होता है जो आगे ग्रोथ करता है, आगे बढ़ता है, उसको क्या बोला जाता है, राइजोइड्स बोला जाता है, ठीक है। तो I hope आपको समझ में आएगा। और एग्जाम में क्वेश्चन इसी पार्ट से आता है। स्पोर्ट्स किस में बनते हैं, स्पोरेंजियम में बनते हैं, और स्पोरेंजिया स्पोर्ट्स से कनेक्टेड होता है, स्पोरेंजिया कनेक्टेड होता है, जहाँ जिस पार्ट जहाँ से कनेक्टेड होता है इसको क्या कहा जाता है, अपोफाई अपोफाइसिस बोला जाता है। कोलमेला में फूड्स होता है, स्पोर्ट्स अलग होते हैं, स्टोलन अलग होता है, स्टोलन किस पार्ट को कहा जाता है, हाइप्स किसको कहा जाता है, and then is complete part को क्या कहा जाता है, माइसीलिया कहा जाता है, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं इसको और थोड़ा सा डीपली समझते हैं स्ट्रक्चर को। वाह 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 वाह, मजा आ गया, मजा आ गया, पिक्चर देखकर तो मजा ही आ गया है ना। चलिए बात करते हैं यहाँ पे according to this picture fungal structure, और आपको सब चीज़ यहाँ पे दिखाई दे रही होंगी। यहाँ एक टाइप का फंगल नहीं है, आपने मशरूम देखा है, मशरूम भी देख सकते हैं, वहाँ अलग से फंगस देखा है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो डिफरेंट आपने फंगस यहाँ पे देख सकते हैं और उनके बेसिस पे इनके टर्म भी देख सकते हैं, ठीक है। तो चलिए हम बात करते हैं स्ट्रक्चर में। सबसे पहले यहाँ पे फंगस की, इसकी जो आपने मशरूम देखा है, आ, सब्जी बनाने वाला मशरूम, या ये कह सकते हैं कुछ मशरूम जो जंगली मशरूम होते हैं उनसे सब्जी अपने आ, फार्म पे भी बहुत मिलते हैं। जहाँ पे आप एफ I am जो होता है, गोबर की खाद या गोबर का जो ढेर होता है, उसमें भी ऐसे मशरूम बहुत देखने को मिलते हैं, लेकिन वो जंगली मशरूम होते हैं। एक होता है मशरूम की सब्जी बनती है, खाने वाला मशरूम, वो डिफरेंट होता है, लेकिन स्ट्रक्चर सेम ही होता है। अब बात करते हैं, देखिए एक जो पर्टिकुलर जो पार्ट होता है, जैसे ये इसकी आप देख रहे हैं यहाँ पे क्या चीज़ देख रहे हैं, एक सिंगल जो थ्री लाइस धागे के समान जो स्ट्रक्चर है उसको क्या बोला जाता है, हाइप्स। ये चीज़ जगह जगह पड़ी, तो ये भी एक धागे के समान स्ट्रक्चर ही है। ये बन गया मोटा, इसका जो पार्ट है उसका साइज ज़्यादा बड़ी हो गई, लेकिन ये भी किसके समान है, हाइप के समान है, ठीक है। अब बात होता है रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर, इसके बाद में बात करते हैं। तो पहले यहाँ बात करते हैं स्पोर प्रोड्यूसिंग स्ट्रक्चर, इसमें क्या बनने लगता है, स्पोर बनने लगते हैं। स्पोर क्या होते हैं, जो डस्ट टाइप का बनने लगता है। जब ये पक जाएगा, पकने के बाद में इसमें से दाने से गिरने लग जाएंगे, दिखते नहीं, बहुत बारीक होते हैं। या फिर ये एक मैंने अभी बात किया, इसमें क्या हो जाएगा, अंदर डस्ट बन जाएगा और इसको जब हिलाएंगे ये पकने के बाद में तो इसमें से ब्लास्ट होता है और पाउडर निकलता है ब्लैक कलर का। तो यहाँ इसमें से स्पोर बनते हैं, ठीक है। नीचे वाला माइसेलियम कंप्लीट जो धागे के समान स्ट्रक्चर होता है उसको क्या कहा जाता है, माइसेलियम कहा जाता है। यहाँ पे देख रहे हैं जड़ें सारी जो माइसेलियम हो गई, ठीक है। चलिए इसमें अलावा बात करते हैं रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर की बात करते हैं। यहाँ से रिप्रोडक्शन हो रहा है। सेकंड अगर हम बात करें तो इनकी साइज़ की, देखिए साइज़ की बात करते हैं, सिंगल साइज़ 20 मिली माइक्रोन के अकॉर्डिंग ये इनको साइज़ में मेजर करते हैं, ठीक है। अब चीज़ यहाँ पे और भी कंसीडर करते हैं, क्या कंसीडर करते हैं, सिंगल को लास्ट को हमने पिछले में भी देखा था कि इस यहाँ पे जो होता है इसका जो लास्ट वाला पार्ट होता है उसमें न्यूक्ली होता है। क्या उसमें न्यूक्लियई देखने को मिलते हैं यहाँ से, क्योंकि यहीं से रिप्रोडक्शन होता है इसका, न्यूक्लियई से मेन पार्ट होता है, यहीं से इनका रिप्रोडक्शन होता है, इसलिए और किसी पार्ट में यहाँ पे न्यूक्लियई दिखाई नहीं दिया। हाइप्स जो इस वाले पार्ट को यहाँ, इसको भी हम हाइप्स कह सकते हैं, इसको भी हाइप्स कह सकते हैं, इसको भी हाइप्स कह सकते हैं, लेकिन सभी को मिला के माइसीलियम कहेंगे, ठीक है। अब बात करते हैं साइटोप्लाज्मा। भैया साइटोप्लाज्मा तो एक सेल्स का अंदर का पार्ट है, इसलिए यहाँ पे स्ट्रक्चर में दिखा रखा है, तो कंफ्यूज नहीं होना कि इस वाले पार्ट को साइटोप्लाज्मा कहा जाता है, ठीक है। लेकिन हमें पता है कि जो नया ग्रोथ करता है, फ्लावर कहाँ लगता है, या ऊपर वाले प्लांट के ऊपर के पार्ट में फ्लावर लगता है, ऊपर के पार्ट में ज़्यादा फ्रूट लगते हैं, तने में तो बहुत कम लगते हैं ना, तने में थोड़ी ना लगता है, आ, तो इसलिए यहाँ पे न्यूक्लियई देखने को मिलता है। अब हम बात कर रहे हैं यहीं पे यून्यूक्लियई हो गया, साइटोप्लाज्मा हो गया, सेप्टा हो गया। अब देखिए, अब अगर इसको हाइप हो गया और यहाँ पे बोलते हैं सेप्टेड हाइप्स हो गया। देखिए सेप्टा का मतलब एक चीज हो गई, ये बोलता है एसेप्टेड बोलते हैं, इसको सेप्टेड बोलते हैं, एसेप्टेड और septate, and this is called coenocytic और कोइनोसाइटिक हाइप्स बोला जाता है, इसको सेप्टेड हाइप्स बोला जाता है। ये दोनों डिफरेंट हैं, क्यों दिखाया हमें यहाँ पे, क्यों दिखा दिया, क्यों बकवास कर रहे हैं। देखिए दोनों में एक चीज़ समझ में आई आप लोगों को, क्या इसमें कोई भी डिवाइड नहीं है। यहाँ पे मतलब बात करूँ ना, इसके यहाँ पे गांठें गांठें, जैसे गन्ने में बाजरा और गन्ने में गांठें देखने को मिलती हैं, आधा आधा मीटर पे गांठें देखने को मिलती है, एक मीटर आधा मीटर पे गांठ सी देखने को मिलती है, मतलब बाकी पार्ट को वो डिवाइड कर देता है, डिवाइड हो जाता है, ऐसा वहाँ देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे दो टाइप के फंगल होते हैं, एक में डिवाइडेशन नहीं मिलता, जो भी फ्लूइड होता है, वाटर होता है, जिसमें वो एक जगह से दूसरी जगह पे घूमता रहता है, इसमें कोई बैरियर नहीं होता है, यहाँ पे कोई भी बैरियर नहीं होता है। इसको और भी डीपली डिस्कस कर, अगर किसी लेक्चर में करेंगे, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से प्री पीजी बैंकिंग बैंकिंग में इतना डीपली नहीं जाता, प्री पीजी में जाता है आ, जाता है। या आईसीआर की अगर हम एग्जाम की बात करें, जेआरएफ और एसआरएफ की बात करें, वहाँ थोड़ा सा डीपली होता है, इसीलिए इतना डीपली हम कवर कर रहे हैं, बाकी डीपली की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं थोड़ा फास्ट भी बोलता हूँ क्या, कभी कभी बोल लेता हूँ, तो अगर फास्ट है तो उसको स्लो कर लीजिए, अपने वीडियो को स्लो करके आप देख सकते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पे। तो इसमें फ्लूइड क्या होता है, यहाँ से राउंड मान लीजिए अपने पास में जो पाइप होती है ना, पानी की जो पाइप होती है, वाटर जो एक जगह से पाइप में एक जगह पानी आ, से वो दूसरी जगह पे जाता है, कहीं पे भी ले जा सकते हैं, यहाँ से चाहे हम छत पे पानी पहुँचा सकते हैं और छत का पानी यहाँ पे आ सकता है, ठीक है। लेकिन दूसरी वाली जो स्ट्रक्चर होता है, दूसरा वाला एसेप्टेड, सेप्ट यानी सेपरेट किया हुआ, सेपरेट यानी सेपरेट किया हुआ, एसेप्टेड यानी सेपरेट नहीं है। ये वाला पार्ट आप देख रहे हैं, यहाँ पे गांठें ही गांठें हैं, सेपरेट कर चुका है इसको सेपरेट। जैसे अदरक की गांठें होती हैं या बाजरा की जो अदरक की जो वो होती हैं, अदरक को हम देखते हैं उसमें भी गांठें गांठें जगह जगह सेपरेट अलग अलग होता है, उस तरह का ही दिखाई दे रहा है। इसमें जो भी फ्लूइड होता है, जो भी वाटर होता है, वो इस वाले पार्ट में नहीं जाता, जाता है यहाँ पे वॉल लगे होते हैं, बहुत बारीक वॉल होते हैं, उसको अलग कैटेगरी में हम डीपली डिस्कस अब यहाँ पे करने से कोई मतलब ही नहीं है। तो उसके थ्रू किस में जाता है, कहाँ जा सकता है, कौन से में जा सकता है, कहाँ कब जा सकता है, वो अलग चीज़ होती है। तो इनको बोला जाता है सेप्टा बोला जाता है, जिसको जिसकी वजह से ये सेपरेट हो जाती है उसको सेप्टा बोला जाता है। बाकी न्यूक्लियई होगी, साइटोप्लाज्म हो गया, हाइप्स हो गया, इसको जो सिंगल पार्ट को हाइप का, ये भी हाइप्स है, ये भी हाइप्स है, ये भी हाइप्स है, ये भी हाइप्स, इस पूरे को आ, क्या बोला गया है, पूरे को अगर बात करें तो माइसेलियम बोला जाता है, ठीक है। इसीलिए इसको क्या बोला जाता है, सेप्टा हाइप्स बोला जाता है, सेप्टा, और इसको क्या कहा जाता है, सेप्टा हाइप। आई होप ये चीज़ आपको समझ में आई होगी, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट चलते हैं। अकॉर्डिंग टू जो एग्ज़ाम, चाहे प्री पीजी की बात करें या एंट्रेंस एग्जामिनेशन की बात करें पीजी के लिए, तो ये इनफ है, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की। इसके करेक्टर्स की बात कर लेते हैं, क्या क्या करेक्टर्स होते हैं उनकी हम बात करते हैं। देखिए करेक्टर्स की बात करें, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फंजाई।
फंजाई आर यूकेरियोटिक, ये चीज़ हमने डिस्कस किया। फंजाई कैसे होते हैं, यूकेरियोटिक्स होते हैं, ठीक है। Fungi are eukaryotic, non vascular, non motile, ठीक है, हेट्रोट्रॉफी ऑर्गेनिज्म होते हैं, हेट्रोट्रॉफिक्स ऑर्गेनिज्म होते हैं। दे मे बी यूनिसेलुलर और फिलामेंटस हो सकते हैं। They reproduce by mean of spore. Spore हमने देखा, स्पोर के थ्रू भी रिप्रोड्यूस हो सकते हैं, सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों हो सकते हैं। सेक्सुअल, ठीक है, तो ये किसके थ्रू भी हो सकते हैं, स्पोर के थ्रू भी रिप्रोड्यूस हो सकते हैं। Fungi exhibit fungi exhibit the phenomenon of alternation of generation. Fungi lack chlorophyll, ये चीज़ देख चुके हैं, हैंस can not perform photosynthetically, मतलब इनमें क्लोरोसिस अवेलेबल नहीं होता, क्लोरोफिल अवेलेबल नहीं होता, ठीक है, तो ये खुद फूड नहीं बना सकते, क्योंकि जिसमें क्लोरोफिल होता है प्लांट में और वो प्लांट जिसकी वजह से ग्रीन कलर होता है वो सनलाइट को लेता है, सनलाइट की वजह से अपना फूड खुद बनाता है, दैट्स इट, ठीक है, तो ये नहीं बना पाते हैं। Fungi store their food in the form of starch. अरे भैया फंजाई किस रूप में फूड को स्टोर करते हैं, स्टार्च के रूप में। चीज़ें देखो यहाँ चीज़ें हर चीज़ मेन चीज़ें क्लियर होनी चाहिए। अब स्टार्च किस में आता है, स्टार्च ज़्यादातर प्लांट बॉडी में स्टार्च देखने को मिलता है, ठीक है, तो उसमें क्या होगा, स्टार्च मड जिसको बोला जाता है। एक आप ज़्यादा अगर स्टार्च को ज़्यादा समझना चाहें ना तो इससे समझ सकते हैं कि एनिमल जो चीज़ खाते हैं वो स्टार्च को ईजीली डाइजेस्ट कर सकते हैं। सेकंड पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखना चाहें तो चावल होते हैं, चावल को उबालने के बाद में उसमें जो मड निकलता है, वो गाढ़ा गाढ़ा जो पानी अलग सेपरेट करते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा स्टार्च होता है, सबसे ज़्यादा स्टार्च होता है। इसलिए बोला जाता है कि जो चावल हम उबाल के जो चावल खाते हैं, उबालने के बाद में पानी उसी में ख़त्म हो जाता है, ठीक है, जो पानी उसी के अंदर ख़त्म हो गया उसमें स्टार्च की मात्रा ज़्यादा होती है। और जिनको पेट से रिलेटेड प्रॉब्लम होता है, डाइजेशन सिस्टम ठीक नहीं होता, तो उनको वो चावल डाइजेस्ट नहीं होते। फिर क्या करना होता है कि पहले चावल को उबाला जाता है, उसमें जो पानी बचता है उसको बाहर निकाल दिया जाता है, अलग कर दिया जाता है, सेपरेट कर दिया जाता है, इसलिए उसमें स्टार्च की जो क्वांटिटी होती है वो कम हो जाती है, वो चावल हल्के हो जाते हैं, इसलिए उनको फिर वो डाइजेस्ट इजीली हो सकता है। ठीक है, बात करते हैं biosynthetic of biosynthetic of chitin occur in fungi. The nucleus of the fungi are very small, ठीक है, जो न्यूक्लियस होता है फंजाई में, न्यूक्लियस या न्यूक्लियस जो किसकी बात कर रहे थे, जो को बहुत ही छोटा होता है। The fungi have no embryonic stage, इसमें एम्ब्रियोनिक स्टेज नहीं होती है, they develop from the spore, ये स्पोर से डेवलप होते हैं, ठीक है।
एम्ब्रियोनिक स्टेज समझ में आया क्या है? हर प्लांट में फ्लावर होता है, फ्लावर में एम्ब्रियो होते हैं, एम्ब्रियो की वजह से नया फ्रूट डेवलप होता है। लेकिन यहाँ एम्ब्रियोनिक स्टेज नहीं होती, यहाँ पे जो पोर्स होते हैं, जो दाने हमने देखे हैं, जो डस्ट होता है, उसी से नया आ, एक नई फंगस बनती है, नई जनरेशन बनती है। तो यहाँ पे एम्ब्रियोनिक स्टेज नहीं होती, यहाँ पे क्या होती है, स्पोर स्टेज होती है। The mode of reproduction is sexual और एसेक्सुअल। सेक्सुअल में वो क्या होता है, दो डिफरेंट जो गैमेट्स होते हैं वो मिलते हैं, जैसे मेल और फीमेल मिलती हैं। लेकिन एसेक्सुअल में क्या होता है कि उसी के किसी पार्ट से नया नया जैसे होता है ना, किसी प्लांट को काट दो और काटने के बाद में आप लगा दो, लगाने से नया प्लांट बन जाता है। चलिए बात करते हैं, आप वैसे ही मास्टर्स हैं तो इतना ज़्यादा डीपली बताने की ज़रूरत नहीं है। Some fungi are parasitic and can infected the host. कुछ फंजाई जो पैरासिटिक होते हैं, कुछ फंजाई पैरासिटिक होते हैं मतलब कुछ ही हार्मफुल होते हैं, कुछ हार्मफुल नहीं होते, दोनों कैटेगरी होती हैं। तो कुछ को तो अभी बात किया ना, कुछ को तो हम सब्जी के रूप में खाते हैं। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट की। फंजाई प्रोड्यूस फंजाई प्रोड्यूस एक केमिकल कॉल्ड फेरोमोन। फंजाई जो प्रोड्यूस करते हैं उसको केमिकल, जो केमिकल प्रोड्यूस करते हैं उसको क्या कहा जाता है, फेरोमोन कहा जाता है, which lead to sexual reproduction in fungi, जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन को लीड करता है। एग्जाम्पल इंक्लूड मशरूम, मोल्ड और ईस्ट, ये सब क्या होते हैं, फंजाई होते हैं। तो यहाँ से हमें क्या चीज़ सीखने को मिली, यहाँ से चीज़ सीखने को ये मिली, क्या मिली मुझे भी नहीं पता क्या मिली। फर्स्ट, यूकैरियोटिक होते हैं, नॉन वेस्कुलर होते हैं, नो मोटाइल मोटाइल होते हैं, हेट्रोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं, यूनिसेलुलर होते हैं। रिप्रोडक्शन इस स्पोर के द्वारा होता है, इसमें एम्ब्रियोनिक स्टेज नहीं होती, जो एम्ब्रियोनिक स्टेज बाकी प्लांट में होती है, ठीक है। इसके अलावा अगर हम बात करें क्लोरोफिल की कमी होती है, इसलिए खुद फूड नहीं बनाते, ये किसी सड़ी बड़ी चीज़ को खाते हैं। सड़ी बड़ी चीज़ को मतलब खाने को भी सड़ा दिया, उसको बाद में उसी को खाएंगे। बायोसिंथेटिक ऑफ सिटिन होता है, न्यूक्लियस बहुत छोटा होता है, ठीक है। इसके अलावा reproductive sexual reproduction, asexual reproduction होता है। सम फंजाई पैरासिटिक होते हैं, कुछ खाने वाले होते हैं, कुछ बिना खाने वाले, कुछ मतलब प्रॉफिटेबल होते हैं, आ, कुछ नॉन प्रॉफिटेबल, सभी कुछ भी कह सकते हैं, दोनों चीज़ें आ गई ना। फंजाई प्रोड्यूस केमिकल जिसको क्या कहा जाता है, फेरोमोन कहा जाता है, which lead to sexual reproduction in fungi. अच्छा, फेरोमोन से कुछ चीज़ याद आई, एक इंसेक्ट होता है जो वो भी फेरोमोन ट्रैप, आपने सुना होगा, फेरोमोन ट्रैप के थ्रू उसको पकड़ लिया जाता है।
मादा जो अपने उसमें से फ्रेगनेंस छोड़ती है, वो फ्रेगनेंस फिरोमोन फ्रेगनेंस बोला जाता है उसको, और उसको वहाँ पे लगा कैप्सूल होता है, फील्ड में कैप्सूल लगा दिया जाता है। कैप्सूल लगाने की वजह से मादा होती है या मैं उसमें कंफ्यूज हूँ, मादा के लिए लगाया जाता है या नर के लिए लगाया जाता है, चलिए छोड़ो, फिरोमोन है फिर उसमें डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा कंफ्यूजन है। एग्जाम्पल इंक्लूड मशरूम, मोल्ड और ईस्ट। ईस्ट में हमने देखा कि ईस्ट सिंगल सेलुलर होता है। ठीक है, चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की। इतना तो समझ में आया होगा, हम बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की, Classification Of Fungi. अब बात करते हैं फंजाई का क्लासिफिकेशन। पहले हमने डिजीज का क्लासिफिकेशन देखा, अब फंजाई का क्लासिफिकेशन देखते हैं। Classification of fungi based on mode of nutrition. Nutrition के बेसिस पे यहाँ पे डिस्कस कर रहे हैं। First based on mode of nutrition मतलब क्या है कि वो कैसे न्यूट्रिशन लेते हैं, अपना जो न्यूट्रिशन मतलब अपना पेट भरते हैं, वो पेट कैसे भरते हैं, इसलिए इसको क्या कहा जा रहा है, मोड ऑफ न्यूट्रिशन कहा जा रहा है। तो what is the mode of nutrition, ठीक है। Saprophytic, second one parasitic, third one symbiotic, ठीक है। तो फर्स्ट की अगर बात करें मोड ऑफ न्यूट्रिशन के अकॉर्डिंग, और एग्जाम में क्वेश्चन भी ऐसा ही आता है कि मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे फंगस को डिवाइड किया गया है। तीन ऑप्शन ये होंगे, चौथा ऑप्शन कुछ और होगा। तो यहाँ पे ऑड और इवन की बात की जा सकती है कि कौन सा इसमें से ऑड है और कौन सा इनमें से इवन है। तो अगर ऑड की बात की जाए तो ये अगर ये तो तीनों इवन हो गए और ऑड जो कोई कुछ भी दे सकता है, ठीक है। चलिए बात करते हैं saprophyte. The fungus obtain their nutrition by feeding off feeding on dead organism substance, example Rhizopus, Penicillium and Aspergillus. Rhizobium, Penicillium, Aspergillus ये इसके एग्जाम्पल है, लेकिन एग्जाम में पूछा जाता है वन ऑफ देम सेप्रोफाइट है, जैसे पेनिसिलियम सेप्रोफाइट है, पेनिसिलियम पैरासाइट है, पेनिसिलियम सिम्बायोटिक है। इस तरह क्वेश्चन पूछा जाता है। तो I hope आप इसी तरह याद करेंगे और एग्जाम में आंसर देंगे, ठीक है। तो सैप्रोफाइट दैट मीन्स जो न्यूट्रिशन उसको डेड पार्ट पे जाकर खाते हैं, वो उसको डेड जो सड़ा जो सड़ा गला हुआ पार्ट है उस पर वो अपना ग्रोथ करते हैं, ग्रोथ करने के बाद में उसमें से अपना न्यूट्रिशन लेते हैं और अपनी जनरेशन को बढ़ाते रहते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं parasitic. The fungi obtain their nutrition by living on other living organism, plant और एनिमल पे, and absorb nutrition from their host. For example Taphrina and Puccinia. एक आपने पक्सीनिया रिकॉन्डिटा सुना है, डिजीज की बात है, डिजीज है पक्सीनिया रिकॉन्डिटा, कहाँ होता है बाद में देखेंगे, ठीक है। तो पैरासिटिक का मतलब होता है वो लीव जो जीवित पार्ट है, ऑर्गेन है, चाहे वो प्लांट हो, चाहे एनिमल हो, चाहे इंसान हो, चाहे आप हो, चाहे हम हो, लेकिन वो कहाँ पे अपना होस्ट कहाँ किसको मानता है भैया, जीवित को। मैं तो जीवित पे जाके बैठूंगा और उसको खाऊंगा, ठीक है। जीवित की अगर हम बात करें तो किसी को दांत खाज खुजली वगैरह हो जाता है ना, खा दांत वगैरह हो जाता है इंसान की वहीं पे बात करें, या और भी सिम्टम जैसे प्लांट में होते हैं, लेकिन ह्यूमन की बात करें वो पैरासिटिक कंडीशन में आता है। चलिए बात करते हैं ये डेड होने के बाद में सैप्रोफाइट जो कंडीशन होता है वो कोई प्लांट डेड हो जाता है लेकिन उसमें वो सड़ने लगता है, उसके बाद में ये इसमें फंगस लगने लगती है। जैसे हमारा खाना पड़ा हुआ है, खाना तो डेड ही है, वो लिविंग थिंग्स तो है नहीं, ठीक है, वो पड़ा हुआ रहेगा, उसमें मॉइस्चर ज़्यादा रहेगी तो उसके बाद में धीरे धीरे वो सड़ने लग जाएगा, फंगल स्टार्ट हो जाएगी, सड़ने लग जाएगा भैया, बात खत्म। सिम्बायोटिक हो गया, these these fungi lives by having an interdependent relationship, interdependent relationship associated with other species. ये दूसरी स्पेसीज से एसोसिएटेड होते हैं, वहाँ से दोस्ती करते हैं, रिलेशनशिप करते हैं, which both are mutually benefited, जो आपस में क्या होते हैं, तुम मैं तेरे को बेनिफिट दूंगा, तू मेरे को बेनिफिट देना, ठीक है, म्यूचुअली बेनिफिटेड होते हैं। फॉर एग्जाम्पल लीचन्स, ठीक है, एंड माइकोराइजा। अब देखिए माइकोराइजा एक चीज़ समझ में है आपको क्या, माइकोराइजा एक न्यूट्रिशन भी प्रोवाइड करवाता है, वो भी फंगल है, उसको अगर बात कहा जाए तो किस कैटेगरी में आता है वो वो, वो बायो फर्टिलाइजर की कैटेगरी में आता है, ठीक है। तो माइकोराइजा वो भी क्या करता है, जो रूट सिस्टम वहाँ से रूट उसको रूट सिस्टम को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाता है, माइकोराइजा रूट सिस्टम को फास्फोरस प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। और उधर से वो क्या अपना खाना लेता है, पानी मैं तेरे से लूँगा, और चीज़ मैं तेरे को क्या दूंगा, तुझे तो फास्फोरस दूंगा, ठीक है, बाकी तो तेरे से तो मैं भी लूँगा, तेरे से क्या लूँगा मैं, मेरा जो मुझे खाना चाहिएगा उतना मैं तेरे से वाटर लूँगा, और मुझे ज़रूरत होगी वो मैं तुमसे लूँगा। तो इसीलिए क्या होता है, ये भी इस, दूसरे किसी स्पेसीज से क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं। तो ये माइकोराइजा, माइकोराइजा क्या है? ये फंजाई है, ये दूसरे पे डिपेंड होता है, उससे खाना लेता है, लेकिन उसके बदले में उसको भी कुछ देता है भैया, इसलिए सिम्बायोटिक कहते हैं। सिम का मतलब साथ साथ में, हम तो साथ साथ रहेंगे, तुम्हारे साथ साथ रहेंगे। सिम्बायोटिक जहाँ पे दिखाई दे इसका मतलब साथ साथ में रहना और साथ साथ में काम करना, ठीक है, सिम्बायोटिक, ठीक है। अब बात करते हैं lichens are symbiotic associated between algae and fungi. Algae क्या होते हैं और फंजाई, पीजी स्टूडेंट जानते हैं, फंजाई की बात हम कर ही रहे हैं। एल्गीज हमने कहाँ देखा है? जो काई लग जाती है, काई कहाँ पे लग जाती है? या तो काई को हम बायो फर्टिलाइजर के रूप में भी लेते हैं, राइस फील्ड में काम में लेते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे इसका हेल्पफुल रोल होता है लीचन का। अब हम बात करते हैं here both algae and fungi are mutually benefited as fungi provide shelter for algae and in reverse algae synthesis carbohydrate for fungi. क्या बड़ा सपना है यार। अब एक बात हो गई ना, फंजाई के पास में क्या नहीं है? फंजाई के पास में क्लोरोफिल नहीं है, तो क्लोरोफिल नहीं है तो फंजाई बोलती है मैं खाना कैसे बनाऊंगी। अब वहीं पे एल्गी होता है, एल्गी बोलता है मेरे पास में क्लोरोफिल है तो क्यों ना हम दोस्त बन जाते हैं, मैं मेरे पास क्लोरोफिल है, मैं खाना बना सकती हूँ, लेकिन तू मुझे कम से कम शेल्टर दे, मुझे कवर करके रख, मुझे घर दे, मुझे छाया दे, मैं तुझे खाना दूंगी। मतलब हर जगह कुछ ना कुछ चलता है। बिजनेस जो सिस्टम है, बिजनेस रूल तो हर जगह चल रहा है। तो यहाँ पे उसी की बात की जा रही है। एल्गी जो होता है, एल्गी को शेल्टर प्रोवाइड करवाता है फंजाई, लेकिन फंजाई के पास में क्लोरोफिल नहीं है, क्लोरोफिल नहीं है तो उसकी वजह से वो खाना नहीं बना पाता, इसलिए उसको खाना बना के कौन देता है? एल्गी खाना बना के देता है। तो ये इंसानों में नहीं होता, ये आ, ये बात करें फंगस या प्लांटों में भी ये सिचुएशन होती है, ठीक है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट की। तो ये चीज़ याद रखने वाली है कि म्यूचुअली इसमें बेनिफिशियल होता है। और हमने माइकोराइजा को देखा ही, माइकोराइजा प्लांट सिस्टम जो रूट सिस्टम में डेवलप होता है, प्लांट को फॉस्फोरस प्रोवाइड करवाता है, लेकिन प्लांट इसके बदले उसको शेल्टर प्रोवाइड करवाता है कि मैं तुझे जगह देता हूँ, तू आराम से यहाँ पे रह और उसके बाद में तू भी ग्रोथ कर और मुझे भी फॉस्फोरस प्रोवाइड करवा। तो प्लांट की अभी ये एक नेचर है। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट में, बेस्ड ऑन स्पोर फॉर्मेशन, क्योंकि स्पोर के थ्रू ये ग्रोथ करते हैं, इनमें एम्ब्रियोज नहीं होते, स्पोर के द्वारा स्पोर के द्वारा ये ग्रोथ करते हैं। तो बेस्ड ऑन स्पोर फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग इनको किस में क्लासीफाई किया गया है।
फर्स्ट अगर बात करते हैं जाइगोमाइसिटीज, जाइगोमाइसिटीज। अगर सेकंड बात करें एस्कोमाइसिटीज एंड बेसाइडोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज, ठीक है। तो आ, ये फोर फॉर्मेशन हो गए on the basis of spore के अकॉर्डिंग। तो चलिए इनको भी बात कर लेते हैं। अब देखिए ये चीज़ें जो माइसिटी, बेसिडोमाइसिटीज, ड्यूटेरोमाइसिटीज, जाइगोमाइसिटीज, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि अगर क्लास जैसे हमने बात किया कि डीपली डिस्कस नहीं करेंगे हम, आ, फंगस को डीपली डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन ये पार्ट वही वही चीज़ कवर हो रही है यहाँ पे, जो चीज़ छूटी हुई थी, ठीक है, यहाँ पे कंप्लीट कवर हो जाएगा। जो डीपली का किस पोजीशन को क्या कहा जाता है, कैसे ये आ, जो पोर्स होते हैं वो वर्क करते हैं, ठीक है। तो चलिए बात करते हैं based on spore formation, zygomycetes, ascomycetes, basidiomycetes, basidiomycetes, deuteromycetes, ठीक है। फर्स्ट बात करते हैं, देखो zygomycetes, these are formed by the fusion of two different cells. Zygomycos, zygomycetes में कैसे फ्यूजन होता है? Fusion of two different cells, two different cells की वजह से इसमें क्या होता है? फ्यूजन होता है। अब बात करें the sexual spores are known as zygomycetes. दो डिफरेंट या दो सेपरेट स्पोर्स होते हैं जो फ्यूजन करते हैं और नया एक माइसिटी जो uh, क्या बनता है, फंगस बनता है। इस कैटेगरी को क्या कहते हैं? गैमेट, जो सेक्सुअल जो गैमेट जो पोर्स होते हैं वो कनेक्ट होने को क्या बोला जाता है? Zygospore. While the asexual spores, asexual spores are known as sporangiospores कहा जाता है। They hyphae are without the septa. ये कैसे होते हैं? हाइप्स होते हैं विदाउट सेप्टा। अभी चीज़ हमने देखी ना, एक में तो बीच में सेप्ट, सेप्टम लगे होते हैं, जैसे आ, गन्ने में सेप्टम होता है या अदरक में जो गांठें होती है, एक होते हैं विदाउट सेप्टा। तो ये किस टाइप के होते हैं? जाइगोमाइस जाइगोमाइसिटीज होते हैं, विदाउट सेप्टा होते हैं, पानी की पाइप की तरह होते हैं, एक जगह फ्लूइड होता है वो सब जगह घूमता रहता है, ठीक है। चलिए, तो इससे क्या समझ में आया हमें? अगर जो एसेक्सुअल स्पोर होते हैं उनको कहा जाता है स्पोरेंजियम, स्पोरेंजियो स्पोर कहा जाता है, और जो सेक्सुअल होते हैं उनको जाइगोस्पोर कहा जाता है। दो चीज क्लियर हुई, सेक्सुअल को जाइगोस्पोर कहा जाता है और जो एसेक्सुअल होते हैं उनको स्पोरेंजियोस्पोर कहा जाता है, ठीक है। दूसरी चीज, जो हाइप्स होते हैं वो कैसे होते हैं? सेप्टा।
सेप्टा का मतलब सेपरेट वाले होते हैं, यहाँ पे नॉन सेप्टा या एसेप्टा नहीं होते हैं, सेप्टा सेपरेट वाले होते हैं। तो माइको सेप्टा का मतलब जो इनमें लाइंस जैसे ये हो गया, ठीक है, ये हो गया, इसमें बीच में कटे सेप्टम बटे, बटे हुए रहते हैं, इसलिए इसको क्या कहता है, और सॉरी विदाउट सेप्टा होता है, this is these are without septa होता है, मतलब इनमें सेप्टा नहीं होता है, मतलब इसमें जो कटने के लिए नहीं होता, ये स्ट्रक्चर होता है, इसको डिफरेंट पार्ट में नहीं बांटता है, सेप्टा डिफरेंट पार्ट में बांटता है। तो क्या हो गया, माइक जाइगोमाइको जाइगोमाइसिटीज। सेकंड की बात करें ascomycetes, they are also called sac fungi. इसको और क्या कहा जाता है, कॉल्ड एज सैक फंजाई कहा जाता है। They can be कॉर्पोफिलस, ये कैसे हो सकता है, कॉर्पोफिलस हो सकते हैं, डिकम्पोजर हो सकते हैं, ठीक है, पैरासिटिक हो सकते हैं और सेप्रोफाइट हो सकते हैं। Asexual spore are called ascospore. Asexual को क्या कहा जाता है, एस्कोस्पोर कहा जाता है। और sexual reproduction occur by conidiospore, for example Saccharomyces. समझ में आया? मुझे तो नहीं समझ में आया, ठीक है, तो कोशिश करते हैं समझने की। देखिए ची यहाँ पे क्या चीज़ क्लियर मेंशन है कि पहली चीज़ तो एस्कोमाइसिटीज जो होते हैं उसको क्या कहा जाता है या किस टाइप के होते हैं, सेक्स कहा जाता है। सेक्स का मतलब सेक्शन टाइप का, ठीक है। दूसरी यहाँ पे अगर हम बात करें तो कॉर्पोफिलस या डिकम्पोजर होते हैं या पैरासिटिक होते हैं। तो भैया डिकम्पोजर और पैरासिटिक, पैरासिटिक का मतलब होता है जो जीव पे जाकर, जो जीवित पे जाकर उस पे अपना फूड कवर करते हैं। एक होता है डीकम्पोजर, डीकम्पोजर चीज़ों को सड़ा गला देते हैं। तो दोनों टाइप की चीज़ों को सड़ा गलाना डीकम्पोस्ट होता है। अपन गोबर की खाद सड़ जाती है, गल जाती है, किसके द्वारा होती है, बैक्टीरिया और फंगस के द्वारा ही होती है। तो इस ये कैसे होते हैं, डीकम्पोजर कॉर्पोफिलस होते हैं, डीकम्पोजर होते हैं, पैरासिटिक होते हैं, सैप्रोफाइट होते हैं। पैरासिटिक और सैप्रोफाइट ये इक्वल ही होता है, पैरासिटिक सैप्रोफाइट होता है, ठीक है। अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे जैसे सेप्रोफाइट अभी जो तो डिस्कस किया था कि सेप्रोफाइट डे, डेड जो होते हैं, डेड जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके ऊपर अपना लाइफ कवर करते हैं या लाइफ गुजारते हैं। पैराफाइट जो लिविंग होते हैं। सेक्सुअल स्पोर को क्या कहा जाता है, एस्कोस्पोर कहा जाता है। सेक्सुअल को क्या कहा जाता है, एस्कोस्पोर कहा जाता है। और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन का कॉनिडियोस्पोर, फॉर एग्जांपल सैचरोमाइट्स। तो कॉनिडियोस्पोर में क्या होता है, एसेक्सुअल होता है, कॉनिडियोस्पोर एसेक्सुअल होता है। इससे पहले हमने क्या चीज़ देखा, स्पोरेंजियोस्पोर एसेक्सुअल होता है। यही चीज़ याद रखने लायक है, यही समझने लायक है, ठीक है। बेसिडियो Mycetes. Mushroom are the most common founded. Mushroom जो हम खाते हैं भैया वो कौन सी में होती है? बेसिडियोमाइसिटीज कैटेगरी में आती है। ये जो ये जो इसमें पोर्स होते हैं वो कैसे होते हैं? बेसिडियोमाइसिटीज काइंड ऑफ पोर्स होते हैं, ठीक है। Basidiomycetes and mostly mostly live as parasitic. ये किस पे लीव कर रहते हैं? जीते हैं parasitic type. Sexual reproduction occur by basidiomycetes. इसमें कौन सा किस टाइप का होता है? सेक्सुअल। कैसे सेक्सुअल होता है भैया? क्योंकि मशरूम को हम सीड के द्वारा ग्रोथ करते हैं। एक मशरूम को काट कर कहीं पे लगा दिया, दूसरा मशरूम नहीं लगता है। हमें बीज लाना होता है और बीज लगाना होता है, तो इसका बीज तैयार होता है और बीज के थ्रू वो सेक्सुअल कैटेगरी में आएगा, ठीक है। तो ये किस कैटेगरी में आएंगे? सेक्सुअल। तो बेसिडियो मशरूम, मशरूम सेक्सुअल हो गया, क्लियर हो गया चीज़ें। अब बात करते हैं asexual reproduction occur by conidia. ये किस में देखा जा सकता है? ओनली कोनिडिया में एसेक्सुअल देखा जा सकता है, लेकिन कोनिडिया और बडिंग एंड फ्रेगमेंटेशन, बडिंग और फ्रेगमेंटेशन फॉर एग्जांपल अरेगिकस, अरेगिकस जो फंगस होता है उसमें या तो या तो किसके थ्रू हो सकता है? कोनिडिया के थ्रू हो सकता है या बडिंग। बडिंग हमारा जो आ, प्लांट में ये चीज़ पढ़ते हैं, कटिंग और बडिंग वाला पार्ट हमने बखूबी डिस्कस किया है, ठीक है। तो यहाँ पे बात किसकी आती है? बेसिडियो। बेसिडियो में मशरूम मोस्टली हो गया। मशरूम मोस्टली किसके थ्रू होता है? बेसिडियो में एक तो हो गया मशरूम, ऐसा नहीं है सिर्फ मशरूम ही आएगा, एक तो हो गया मशरूम, इसके अलावा और भी होते हैं, और भी क्या होते हैं, एग्रीकस भी होता है, एग्रीकस टाइप का जो फंगस होता है। लेकिन मशरूम, और मशरूम को किस कैटेगरी में रखा जाता है? मशरूम एक पैरासाइट, मशरूम जो की बात करते हैं एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें वर्क होता है, एसेक्सुअल होता है, रिप्रोडक्शन होता है। लेकिन इसके अलावा जो दूसरे भी आ जाते हैं बेसिडियो में, जो दूसरे टाइप के फंगस होते हैं वो उसमें किस टाइप का होता है? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होता है, ठीक है। ओ सॉरी एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी देखने को मिलता है। बात करते हैं deuteromycetes. They are otherwise they are otherwise called imperfect fungi. इनको क्या कहा जाता है? Imperfect. They do not follow the regular reproduction cycle. ये लगातार रिप्रोडक्शन साइकिल नहीं, रिप्रोडक्शन नहीं करते, मतलब इनकी जनसंख्या लगातार नहीं बढ़ती है, इसलिए इनको क्या कहा जाता है? ड्यूटेरोमाइसिटीज, या इसको दूसरा कहा जाता है इम्परफेक्ट। भाई परफेक्ट नहीं बोलते, हम बोलते हैं ना तुम तो परफेक्ट आदमी हो, परफेक्ट बंदे हो, मतलब का कंटिन्यू काम करते हो, अच्छा काम करते हो, जो काम करते हो उसको कंप्लीट करके छोड़ते हो। ये रेगुलर नहीं ग्रोथ करते, इसलिए अगर किसी को डीकम्पोस्ट करना है तो भी फिर रेगुलर डीकम्पोस्ट होगा ही नहीं, ठीक है। तो बात करते हैं यहाँ पे as other fungi they do not reproduce sexual, ये सेक्सुअली रिप्रोड्यूस नहीं होते, asexual reproduction occur by conidia. Example ट्राइकोडर्मा, ट्राइकोडर्मा हमने देखा है, का क्या होता है भाई साहब ट्राइकोडर्मा? ट्राइकोडर्मा फंगल, ट्राइकोडर्मा, ये ट्राइकोडर्मा फंगस है। क्या है? फंगस है। ये डिजीज को कंट्रोल करता है। बा, बाकी जैसे बोलता है जहर जहर को काटता है, तो ट्राइकोडर्मा के थ्रू हम जो फंगल डिजीज होते हैं उसको भी कंट्रोल करते हैं। तो ट्राइकोडर्मा एक किस कैटेगरी में आता है? ड्यूटेरोमाइसिटीज की कैटेगरी कैटेगरी में आता है। ये सेक्सुअल नहीं होता है, ठीक है, ये एसेक्सुअल होता है, ठीक है। ये किस किस, किस कैटेगरी का रहता है? एसेक्सुअल कैटेगरी का रहता है। और तो अब कोनिडिया के थ्रू ये ग्रोथ करता है, कोनिडिया के थ्रू ये ग्रोथ करता है। तो कोनिडिया के प्रोसेस में देखा जाए तो कोनिडिया एसेक्सुअल जो रिप्रोडक्शन होता है वो कोनिडिया के थ्रू ऑलमोस्ट होता है। चार कैटेगरी आ गई, जाइको जाइगोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज, बेसिडियोमाइसिटीज और ड्यूटेरोमाइसिटीज, ठीक है। तो ये होता है अपना क्लासिफिकेशन। अब हम नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे नेक्स्ट इसके क्लासिफिकेशन के बारे में। तब तक के लिए खम्बांगणी, चलिए मिलते हैं फिर।